यदि हम सिंपल भाषा में बात करें ECOSYSTEM की, तो ECOSYSTEM मतलब कि लिविंग और नॉन लिविंग। क्या लिविंग और नॉन लिविंग जो हमारे ऑर्गेनिज्म है वो नेचर में सराउंड करते हैं, उनको मिलकर बना है। क्या बना है? लिविंग और नॉन लिविंग जो हमारे ऑर्गेनिज्म है उनको मिलकर ही क्या बना है? हमारा ECOSYSTEM बना है। स्पीड ठीक है ना? ठीक है। तो अब बात करते हैं हम सबसे पहले किसकी? ECOSYSTEM की। An ecosystem can be visible as a functional unit of nature where living organism interact among themselves and also with the surrounding physical environment. यानी कि ECOSYSTEM है वो क्या है? हमारा एक फंक्शनल यूनिट है। किसकी? नेचर की। फंक्शनल यूनिट का मतलब जानते हो? जैसे हमारी सेल है वो फंक्शनल यूनिट किसकी है? हमारी सेल हमारी फंक्शनल यूनिट किसकी है? बॉडी की। उसी प्रकार जो हमारा ECOSYSTEM है वो फंक्शनल यूनिट किसका है? नेचर। यानी कि जो हमारा नेचर है उसकी फंक्शनल यूनिट कौन है? ECOSYSTEM है। और इसमें मतलब कि ऑर्गेनिज्म है वो एक दूसरे को क्या करते हैं? इंटरेक्ट करते हैं, यानी कि आपस में मिलते जुलते हैं। ठीक है। और ये मतलब कि और किसके सराउंड्स रहते हैं? Physical environment. Physical environment का यदि हम मतलब जाने तो फिजिकल एनवायरनमेंट हमारा होता क्या है? सबसे पहले तो हमने क्या बात की, an ecosystem can be visible as a functional unit of nature. तो अगर आप बात करते हो किसकी? ECOSYSTEM की, तो ECOSYSTEM जैसे हमारी सेल फंक्शनल यूनिट है किसकी? बॉडी की, उसी प्रकार जो हमारा ECOSYSTEM है वो मतलब कि फंक्शनल यूनिट है किसका? नेचर का। अब नेचर तो आप सभी लोग जानते हो कि नेचर हमारा क्या होता है।
मैडम ये मैथमेटिक्स का है।
सर मेरे को सिस्टम हमारा होता क्या है? विजिबल यूनिट है किसकी? फंक्शनल यूनिट है किसकी? नेचर की। ठीक है। उसके बाद में यदि हम बात करें तो जो इसमें ऑर्गेनिज्म रहेंगे वो किसके सराउंडेड रहते हैं? हमारे फिजिकल एनवायरनमेंट के सराउंड। ठीक है। यदि हम बात करें कंपोनेंट्स ऑफ ECOSYSTEM की, तो कंपोनेंट्स ऑफ ECOSYSTEM में हमारे टू टाइप्स के फैक्टर आते हैं। ठीक है। एक हमारा होता है बायोटिक फैक्टर, एक हमारा होता है एबायोटिक फैक्टर। क्या होगा? Biotic and abiotic factor. Biotic factor को यदि हम हिंदी में बोले तो जैविक कारक बोलते हैं। ठीक है। और एबायोटिक फैक्टर को हम बोलते हैं अजैविक कारक। ठीक है। जैविक कारक का मतलब आपका ये होता है कोई भी हमारा लिविंग ऑर्गेनिज्म है, जो भी जितनी भी चीजें लिविंग होंगी, कोई ऑर्गेनिज्म होगा, कोई एनिमल्स होगा, ट्रीज होंगे, प्लांट्स होंगे, ये सभी हमारे किस में आते हैं? एबायोटिक बायोटिक फैक्टर में। किस में आएंगे? बायोटिक फैक्टर में। यदि आपसे कोई एग्जाम्पल पूछ ले बायोटिक फैक्टर का, तो जिस भी ऑर्गेनिज्म में आपकी लाइफ होगी वो सभी किस में इन्वॉल्व होंगे? आपके बायोटिक फैक्टर में। ओके, देन आपका होता है एबायोटिक फैक्टर। क्या होता है? एबायोटिक फैक्टर में आपके लिविंग नहीं होती कोई भी चीज। तो बिना लिविंग वाली चीजों के मेरे को नाम बताओ।
टेबल
कैमरा
नॉन लिविंग जो हमारी थिंग्स होंगी वो सभी किसमें इन्वॉल्व होंगी?
कुछ भी
एबायोटिक फैक्टर में। यदि हम बात करें फिजिकल एनवायरनमेंट की, तो फिजिकल एनवायरनमेंट में हम एग्जांपल्स की बात करते हैं तो हमारी एयर है, वाटर है और विंड है, टेम्परेचर है, ये सभी किसमें इन्वॉल्व होते हैं हमारे फिजिकल एनवायरनमेंट में। तो यदि हम बात करें Ecosystem की, तो इस Ecosystem पे इफेक्ट किसका होता है हमारा? फिजिकल एनवायरनमेंट का। यानी कि कोई भी ऑर्गेनिज्म रहेगा नेचर के अंदर, उसमें जो फिजिकल एनवायरनमेंट हमारा रहता है उस पर मतलब कि ऑर्गेनिज्म है उसका इफेक्ट होता है। जैसे आप एग्जाम्पल के लिए मान सकते हो कोई एनिमल्स है, अब आपके मतलब कि हम बात करते हैं मानसून की, ठीक है, तो मानसून पे से बॉडी पे इफेक्ट होता है या नहीं फिर नहीं होता। ह्यूमन बॉडी की यदि हम बात करें तो ह्यूमन बॉडी पे भी मतलब कि हमारे जैसे जैसे मानसून होता है उसके टाइप से इफेक्ट होगा नहीं होगा। तो यदि हम बात करें Ecosystem की, तो Ecosystem में हमारा होता क्या है, फिजिकल एनवायरनमेंट पे क्या करेगा वो इफेक्ट करेगा। ओके, अब बात करते हैं हम Ecosystem की कैटेगरीज की। आपको समझ में आ गया Ecosystem क्या होता है। अब हम बात करते हैं Ecosystem की कैटेगरीज की, यानी कि Ecosystem को कितने भागों में हम सिंपल रूप में बांट सकते हैं, ठीक है। तो जो हम Ecosystem की कैटेगरीज है उनको टू भागों में बांटा गया है, टू बेसिस में बांटा गया है। फर्स्ट जो हमारी होगी उसे हम बोलेंगे टर्साइल, सेकंड जो हमारी होगी उसे हम बोलेंगे एक्वेटिक। यदि हम बात करें टर्साइल की, तो टर्साइल में हमारे एग्जांपल ले सकते हैं हम फॉरेस्ट, ग्रासलैंड एंड डेजर्ट, ठीक है। यानी कि जो आपकी धरती पे मतलब कि जो भी चीजें होंगी वो आपकी किस में इन्वॉल्व होंगी, टर्साइल में। जैसे आपका डेजर्ट है, मरुस्थल है, वो किस में होगा, टर्साइल में, ठीक है। आपका जो मतलब कि फॉरेस्ट है वो क्या होगा, टर्साइल में। ग्रासलैंड का मतलब होगा घास के मैदान, जो घास के मैदान भी आपके किसमें होंगे, टर्साइल में। सेकंड हमारा होता है क्या, एक्वेटिक। एक्वेटिक की यदि हम बात करें तो एक्वेटिक में हमारे कौन आ जाएंगे, पॉन्ड, ओशन, लेक्स, ये हमारे किसके पार्ट्स है हमारे एक्वेटिक के। तो यदि हम बात करें Ecosystem के कैटेगरीज की, तो उनको कितने भागों में बांटा गया है, टू टाइप्स में बांटा गया है। फर्स्ट जो हमारी होती है उसे हम क्या बोलेंगे, और सेकंड को एग्जाम्पल्स की यदि हम बात करें तो फर्स्ट में टर्साइल में हम किसके एग्जाम्पल ले सकते हैं, एंड सेकंड जो हमारा एक्वेटिक है उसमें किसके एग्जाम्पल ले सकते हैं, पॉन्ड, लेक एंड रिवर। उसके बाद में देखो जो आपका Ecosystem होता है उसको यदि हम सिंपल रूप में बात करें तो टू टाइप्स में बांटा गया है। एक हमारा होता है नेचुरल एंड सेकंड जो हमारा होगा उसे हम आर्टिफिशियल भी बोल सकते हैं या फिर मैन मेड भी बोल सकते हैं, ठीक है।
तो जो आपका ECOSYSTEM होता है वो टू टाइप्स का होता है। फर्स्ट जो हमारा होता है उसे हम क्या बोलेंगे? नेचुरल ECOSYSTEM, एंड सेकंड को हम क्या बोलते हैं? आर्टिफिशियल। आर्टिफिशियल का एक जो अन्य नाम होता है वो होता है मैन मेड ECOSYSTEM, यानी कि मानव के द्वारा बनाया गया। जो हम आर्टिफिशियल, आर्टिफिशियल का मतलब ही क्या होता है, उसका जो निर्माण है वो कौन करेगा? हमारा ह्यूमन बॉडी कर, ह्यूमन मतलब बींग्स करते हैं, मैन के द्वारा किया जाता है, इसलिए हम इसको क्या बोलते हैं? मैन मेड ECOSYSTEM भी बोल सकते हैं आर्टिफिशियल को, और मतलब कि आर्टिफिशियल भी बोल सकते हैं और मैन मेड भी बोल सकते हैं। तो आर्टिफिशियल के आपके कितने नेम्स होते हैं? टू नेम्स होते हैं। कौन कौन से? एक तो artificial and second man made ecosystem, और एक आपका कौन सा होता है? नेचुरल ECOSYSTEM. यदि हम बात करें नेचुरल ECOSYSTEM की, तो जो हमें नेचर से प्राप्त होते हैं, जो हमें नेचर देता है, वो सारे किसमें इन्वॉल्व होंगे? हमारे नेचुरल ECOSYSTEM के अंदर, ठीक है। सेकंड जो हमारा होता है क्या, आर्टिफिशियल ECOSYSTEM या फिर मैन मेड ECOSYSTEM, वो हमारे किसके द्वारा बनाए जाते हैं? मैन के द्वारा, यानी कि ह्यूमन बींग्स के द्वारा। एग्जाम्पल बता सकते हो ह्यूमन बींग्स के द्वारा बनाया गया कोई भी ECOSYSTEM? हम्म, बताओ अंकित। जो हमारा एक्वेरियम है, ठीक है, मैन मेड में क्रॉप फील्ड्स है, क्रॉप फील्ड्स का मतलब खेत, कोई भी बंजर भूमि या कुछ भी रहता है उसको मैन के द्वारा ही तो खेत का रूप दिया जाता है, तो वो क्या हो गया हमारा मैन मेड ECOSYSTEM. एक्वेरियम जानते हो, जिसमें स्मॉल फिशेज रहती हैं। एक हमारा पॉन्ड होता है, एक रिवर होता है, एक ओशन होता है। यदि हम बात करें नेचुरल ECOSYSTEM की, तो वो ECOSYSTEM जो कि हमें नेचर से प्राप्त होता है, मतलब जिसको बिल्ड कौन करती है, हमारी नेचर करती है, उसे हम क्या बोल देंगे? नेचुरल ECOSYSTEM, ठीक है। सेकंड हमारा क्या था, बेसिस कैटेगरी के आधार पर हमने ECOSYSTEM को टू पार्ट्स में डिवाइड किया था। एक हमारा था टर्साइल एंड सेकंड हमारा था एक्वेटिक। टर्साइल में यदि हम एग्जांपल्स की बात करें तो कौन कौन आएंगे? फॉरेस्ट, ग्रासलैंड, ठीक है। एक्वेटिक की यदि हम बात करें तो कौन आएंगे हमारे? पॉन्ड्स, रिवर्स। उसके बाद में हमने बात की कि यदि हम ECOSYSTEM को डिवाइड करें तो हमारा जो ECOSYSTEM होता है वो कितने टाइप्स का होता है? टू टाइप्स का होता है। फर्स्ट जो हमारा होगा उसे हम क्या बोलेंगे? नेचुरल ECOSYSTEM. सेकंड जो हमारा होगा उसे हम क्या बोलेंगे? आर्टिफिशियल ECOSYSTEM, या फिर हम क्या बोल सकते हैं इसको, एक और नेम क्या है इसका? Man made ecosystem.
यदि हम बात करें नेचुरल ECOSYSTEM की तो मेडअप किससे होता है ये हमारे नेचर से। एग्जाम्पल्स की यदि हम इसकी बात करें तो जो हमें नेचर से कोई भी चीज प्राप्त होगी वो हमारी सभी चीज किसमें आएंगी, हमारी नेचुरल ECOSYSTEM में, जैसे कि फॉरेस्ट, ट्रीज, ठीक है। सेकंड जो हमारा होता है आर्टिफिशियल ECOSYSTEM, ये हमारा क्या होता है, मेडअप किसके द्वारा होता है, मैन के द्वारा, यानी कि ह्यूमन बींग्स बनाते हैं इसको, ठीक है। तो यदि हम इसकी बात करें तो इसका एग्जाम्पल होगा एक्वेरियम और क्रॉप फील्ड। क्रॉप फील्ड का मतलब होता है आपके खेत, हाँ, और एक होता है आपका एक्वेरियम। एक्वेरियम होता है जैसे आपका पॉन्ड होता है, वो तो आपका क्या हो गया, पॉन्ड हमें प्रकृति से प्राप्त है, तो उसे हम किसमें इन्वॉल्व कर देंगे, नेचुरल ECOSYSTEM में। अब जैसे जैसे हमारी टेक्निक्स बढ़ी तो मतलब कि ह्यूमन बीइंग ने क्या किया, मैन ने क्या किया, जो हमारे पॉन्ड्स थे वो ही सारे सब्सटेंस किसमें डाल दिए, हमारे आर्टिफिशियल ECOSYSTEM में। आपके एक्वेरियम की यदि हम बात करें तो एक शीशे का ग्लास होता है जिसके अंदर हमारी क्या रहती हैं, फिशेज रहती हैं, ठीक है। और उनको मतलब कि बाहर से ही क्या प्रोवाइड करवाई जाती है, ऑक्सीजन प्रोवाइड करवाई जाती है। जो भी सब्सटेंस हमारे पॉन्ड में मिलते हैं ना, वो सारे सब्सटेंस ही मैन ने क्या कर दिए, उस शीशे के पात्र में डाल दिए और एक ऐसा सोर्स बना दिया जैसे हमारे पॉन्ड में जितनी भी चीजें, जो भी चीजें हैं ना, जैसे कि हमारे क्या पॉन्ड में क्या क्या चीजें पाई जाती हैं, तालाब में क्या क्या चीजें पाई जाएंगी आपकी, बताओ। यदि हम बात करें पॉन्ड की तो पॉन्ड में हमारी सबसे जो मेन सोर्स होगा, सबसे पहले तो कौन से मतलब कि कैटेगरीज का पार्ट है पॉन्ड। कैटेगरीज अभी मैंने आपको दो पढ़ाई है बेसिक कैटेगरीज ECOSYSTEM की, ये कैटेगरीज है और एक्वेटिक। तो पॉन्ड है वो कौन से मतलब पार्ट है, कौन से एक्वेटिक का, क्योंकि ये क्या है, पॉन्ड जल का ही तो पार्ट है, और एक्वेटिक हम किसको बोलते हैं, जलीय को ही बोलते हैं। तो पॉन्ड है वो हमारा किसमें आएगा, एक्वेटिक कैटेगरीज में इन्वॉल्व होता है। पॉन्ड की यदि हम बात करें तो सबसे मेन सोर्स होता है इसका वाटर। वाटर के बिना तो पॉन्ड बनेगा ही कैसे, कोई भी आपका तालाब बनता है, पानी का सोर्स बनता है, तो बिना पानी के कैसे बनेगा। तो सबसे पहले तो पानी लाओगे तभी तो मछलियां जिंदा रहेंगी उसमें, ठीक है। उसके बाद में सेकंड यदि हम बात करें तो क्या होता है उसमें, फिशेज या फिर आपके कोई भी जलीय जीव, छोटे बड़े तो रह नहीं सकते क्योंकि पॉन्ड है वो छोटा सोर्स है, बड़े जीव किसमें रहेंगे हमारे ओशंस में, रिवर्स में, ठीक है। उसके बाद में यदि हम बात करें तो ऑक्सीजन लेवल, ठीक है। उसके बाद बात करें तो क्या पाया जाता है हमारे प्लांट्स, कौन से प्लांट्स, एक्वेटिक प्लांट्स। ये सारे सोर्सेज किसमें पाए जाएंगे हमारे पॉन्ड्स में, एक तालाब में पाए जाएंगे। और ये सारे सोर्सेज ही मिलकर हमारे क्या बना देते हैं, ECOSYSTEM बना देते हैं। किसका ECOSYSTEM, एक्वेटिक ECOSYSTEM. उसी प्रकार हम बात कर रहे थे किसकी, एक्वेरियम की। तो एक्वेरियम मैन मेड है, तो मैन ने भी क्या किया, ये सारे सोर्सेज क्या पानी दे दिया एक जल उस पात्र में, ऑक्सीजन प्रोवाइड करा दी, फिशेज डाल दी और थोड़े बहुत उसमें क्या कर दिए, प्लांट लगा दिए आर्टिफिशियल तरीके तरीके से, और मतलब कि खुद क्या बना दिया, एक ECOSYSTEM का निर्माण कर दिया, और उस ECOSYSTEM को क्या बोल दिया, एक्वेरियम बोल दिया। कौन सा एक, एक, मतलब कि कौन सा ECOSYSTEM का पार्ट होता है जो एक्वेरियम है, वो कौन सा ECOSYSTEM का पार्ट होगा, आर्टिफिशियल ECOSYSTEM का। क्योंकि क्यों? क्योंकि वो मैन के द्वारा मेडअप है, ठीक है। तो यदि हम बात करें ECOSYSTEM की तो दो टाइप्स बता दिए मैंने आपको। फर्स्ट है जो हमारा कौन सा है, नेचुरल, एंड सेकंड हमारा कौन सा होगा, आर्टिफिशियल। नेचुरल जो हमारा ECOSYSTEM है वो किसके द्वारा मेडअप होता है, नेचर के द्वारा, ठीक है। और जो आर्टिफिशियल होगा वो किसके द्वारा मेडअप होगा, मैन के द्वारा, ठीक है। एग्जाम्पल्स के यदि हम बात करें तो नेचुरल में कौन कौन से एग्जाम्पल्स आते हैं, इसके अलावा बताओ, रिवर, एनिमल्स, ये सारे ही क्या है हमारे नेचुरल है, नेचर से ही तो प्राप्त हो रहे हैं, हमने थोड़ी कोई स्वयं बनाया इनको। आर्टिफिशियल की यदि हम बात करें तो हमारे एग्जाम्पल कौन से आ जाएंगे, एक्वेरियम एंड क्रॉप फील्ड। आगे इतना समझ में। उसके बाद में हम बात करते हैं स्ट्रक्चर्स की। स्ट्रक्चर्स में मैंने अभी आपको बताया, हम्म बारीक वाला लूं पेन। स्ट्रक्चर्स की यदि हम बात करें यानी कि संरचना के आधार पर मैंने अभी बता दिया था आपको इससे पहले कि बायोटिक और एबायोटिक होता है। बायोटिक जिसमें हमारे जितने भी लिविंग ऑर्गेनिज्म है वो सारे इन्वॉल्व होते हैं स्ट्रक्चर के आधार पे ECOSYSTEM को, और एबायोटिक मतलब जिसमें मतलब कि living organism non living organism involve होते हैं, ठीक है। उसके बाद में हम बात करते हैं कंपोनेंट्स ऑफ ECOSYSTEM की, ठीक है, यानी कि जो हमारा ECOSYSTEM है वो किन किन कंपोनेंट से मिलकर बना है। सबसे पहले जो हमारी आती है वो आती है क्या, प्रोडक्टिविटी। क्या आती है? सेकंड जो हमारा है वो क्या होगा, डिकम्पोजिशन, ठीक है। थर्ड जो हमारा है वो क्या होगा, एनर्जी फ्लो, एंड फोर्थ जो पार्ट होगा वो होगा न्यूट्रिएंट साइकिल। ये सारे कंपोनेंट्स मिलकर एक क्या करते हैं, ECOSYSTEM को मेड अप करते हैं। क्या करते हैं ECOSYSTEM को, ठीक है। सबसे पहले हम बात करते हैं किसकी, प्रोडक्टिविटी की। प्रोडक्टिविटी को आपने टेंथ क्लास में पढ़ा होगा, कंज्यूमर्स, प्रोड्यूसर, नहीं पढ़ा तो टेंथ में स्कूल नहीं आए थे क्या? नहीं आए? दो तो आए ही हो।
Ecosystem में जो सबसे पहला कंपोनेंट होता है Ecosystem को बनाने के लिए वो होता है आपका क्या? प्रोड्यूसर्स, जिसे हम हिंदी में बोलते हैं उत्पादक, ठीक है। जो हमारा प्रोड्यूसर होता है उसे हम क्या बोलते हैं? प्राइमरी कंज्यूमर भी बोलते हैं। क्या बोलेंगे? प्रोड्यूसर्स को हम बोलते हैं प्राइमरी कंज्यूमर, यानी कि उत्पादक। जो हमारे प्रोड्यूसर होते हैं वो डायरेक्ट हमें किससे प्राप्त होते हैं? नेचर से प्राप्त होते हैं। उनको जो मेडअप है वो मैन के द्वारा नहीं किया जाता, ठीक है, उनको प्रकृति बनाती है स्वयं, मतलब कि वो किसी पे भी डिपेंड नहीं होते, स्वयं ही अपने आप को क्या करते हैं? प्रोड्यूस करते हैं। इन इसीलिए उनका नाम क्या है? प्रोड्यूसर्स है। सेकंड नेम यदि हम उनका बोले तो उन्हें क्या बोलेंगे? Primary consumers. अब जो हमारी प्रोडक्टिविटी है वो किसका पार्ट होती है? हमारे प्रोड्यूसर्स का ही, जिन्हें हम उत्पादक बोलते हैं। जो प्लांट्स हैं, एग्जाम्पल्स की यदि हम बात करें, प्लांट्स को कोई बनाता है क्या? खुद ही बनते हैं नेचर के द्वारा, ठीक है। तो ये किसका पार्ट हो जाएगा? प्रोड्यूसर का, ठीक है। तो जो हमारी प्रोडक्टिविटी है वो किसका पार्ट है? प्रोड्यूसर्स का पार्ट है। यदि हम इसकी डेफिनेशन की बात करें, the rate of biomass production is called productivity. Biomass का आपका मतलब होता है ऑर्गेनिक मैटर, ठीक है। तो जितने भी आपके ऑर्गेनिक मैटर रहते हैं, the rate of organic matter भी बोल सकते हो, या फिर आप क्या बोल सकते हो, द रेट ऑफ बायोमास, ठीक है। उनको प्रोड्यूस करने का, प्रोडक्शन करने को ही हम क्या बोलेंगे? क्या बोलेंगे? प्रोडक्टिविटी। यदि हम कंपेयर करें किसकी? प्रोडक्टिविटी की, तो प्रोडक्टिविटी जैसे हम हमारी शुगर है, मिल्क है, उनको भी तो मेजरमेंट करते हैं, उसी प्रकार हम जो प्रोडक्टिविटी है उसको मेजरमेंट करते हैं किसमें? ग्राम यूनिवर्स में, यार्ड में और किलो कैलोरी में, ठीक है। यदि आप इसका मतलब कि ये पूछते हैं आपसे मेजरमेंट किसका, प्रोडक्टिविटी का पेपर में आ सकता है, तो इसको किस किस में मेजरमेंट करेंगे हम लोग? ग्राम में, यार्ड में और किलो कैलोरी में, ठीक है। जो हमारी प्रोडक्टिविटी रहती है, ठीक है, वो टू टाइप्स की होती है, ठीक है। फर्स्ट जो हमारी होगी उसे हम बोलेंगे क्या? जीपीपी। यहाँ पे ग्रास नहीं था, ग्रोस था ये, ठीक है। फर्स्ट जो हमारी होती है उसे हम क्या बोलते हैं? जीपीपी, एंड सेकंड को हम बोलेंगे एनपीपी। ये इनका क्या है? शॉर्ट नेम है। यदि हम इनके फुल नेम की बात करें तो ये जीपीपी का फुल नेम होता है ग्रोस प्राइमरी प्रोडक्टिविटी। एनपीपी का यदि हम बात करें तो नेट प्राइमरी प्रोडक्टिविटी। अब देखो जीपीपी क्या होता है।
जीपीपी हमारा होता है productivity of an ecosystem is the rate of production of organic matter during photosynthesis, यानी कि फोटोसिंथेसिस की हमारी प्रोसेस होती है। किसमें होती है फोटोसिंथेसिस की प्रोसेस, पहले ये बताओ। यदि हम नेचर में बात करें तो फोटोसिंथेसिस की प्रोसेस कौन करेगा? क्या? जीपीपी एंड एनपीपी। जीपीपी का पूरा नाम होता है, ग्रास नहीं है यहाँ पर, ग्रोस आएगा, ठीक है, gross primary productivity. And NPP का पूरा नाम होता है नेट प्राइमरी प्रोडक्टिविटी। यदि हम प्रोडक्टिविटी की मेजरमेंट की बात करें तो इसको किसमें मेजर किया जाता है? ग्राम में, यार्ड में एंड किलो कैलोरी में। जीपीपी का मतलब होता है जो हमारे ऑर्गेनिक मैटर प्रोडक्शन कर रहे हैं ECOSYSTEM के अंदर, वो किसके ड्यूरिंग हो गए? फोटोसिंथेसिस की प्रोसेस के ड्यूरिंग। मैंने आपसे क्वेश्चन किया था फोटोसिंथेसिस की प्रोसेस कौन करता है, सिंपल सा क्वेश्चन है, प्लांट्स करते हैं। प्रकाश संश्लेषण की क्रिया किसके द्वारा होती है? लेकिन दिमाग लगाओ ना तब ना। तो मतलब कि आपके जो ECOSYSTEM में प्रोडक्टिविटी है ऑर्गेनिक मैटर ड्यूरिंग फोटोसिंथेसिस, तो वो तो किसका पार्ट हो जाएगा? जीपीपी का, यानी कि ग्रॉस प्राइमरी प्रोडक्टिविटी का। एनपीपी का मतलब होता है जो हमारा प्रोडक्शन कर रहे हैं कौन? ऑर्गेनिक मैटर, उसमें जो रेस्पिरेशन लॉसेस होता है, यानी कि रेस्पिरेशन की जब क्रिया होगी किसके अंदर? एनपीपी में। यानी कि जो जीपीपी में जो प्लांट्स है फोटोसिंथेसिस की जब मतलब कि प्रोसेस करेंगे तो उसमें रेस्पिरेशन की क्रिया भी होगी। फोटोसिंथेसिस की प्रोसेस में हमारे प्लांट्स है वो रेस्पिरेशन की तो इन्वॉल्व करेंगे, रेस्पिरेशन भी तो करेंगे, श्वसन भी तो करेंगे, तो उसको हम किसमें इन्वॉल्व कर देंगे? नेट प्राइमरी प्रोडक्टिविटी। डिफरेंस बस इतना ही है, आपको एनपीपी में लिखना है क्या, ऑर्गेनिक मैटर क्या करते हैं, प्रोडक्टिविटी का प्रोडक्शन किसके ड्यूरिंग करते हैं? फोटोसिंथेसिस के ड्यूरिंग, ठीक है, और इसमें किसके ड्यूरिंग करते हैं? रेस्पिरेशन लॉसेस के ड्यूरिंग। इतना ही अंतर है, प्रोडक्टिविटी के दो टाइप्स बता दिए। तो अब ये सारा आप उतार लो, फिर मैं उतारूंगी क्या?